अभी भी Germany में बहुत सारे लोग इंडिया से मूव करने लगे हैं, कनाडा से मूव करने लगे हैं, जो कि ऑफ कोर्स 40 प्लस ईयर्स के हैं, क्योंकि उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है based on their experiences. Experience का वेटेज यहाँ पर काफ़ी अच्छा होता है। इन्फ्लुएंसर्स हैं, कुछ लोग हैं जो हमेशा नेगेटिव पोस्ट करते हैं रिलेटेड टू कि यार जॉब मार्केट बहुत ख़राब है, जॉब मार्केट बहुत ख़राब है, स्टिल हम लोग जो हैं वो जॉब्स को क्लेम करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक क्लैरिफिकेशन दे देती हूँ। लास्ट वन जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एंड आई थिंक पर्सनली ये मुझे बहुत काम करा myth. Hey guys and welcome back to my channel. मैं हूँ Surbhi, Indian girl in Europe, और टॉपिक और टाइटल देख के ऑलरेडी समझ में आ गया, आज बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ आई हूँ। मिथ्स क्या है यहाँ के जॉब मार्केट के लिए या फिर जॉब एप्लीकेशन के लिए या जॉब मिलने के लिए, स्पेशली Germany. जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में भी बताया है, जो मैं जॉब सर्च रिलेटेड या जॉब मार्केट रिलेटेड बना रही हूँ, कि यहाँ का मार्केट कैसा है, कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी चाहिए। एंड ये बेस्ड ऑन माय एक्सपीरियंस और जो लोग मुझसे कॉन्टैक्ट करते हैं फ्रेंड्स हैं उसके बेसिस पर है। मैंने आपको ये भी बताया था कि कुछ ऑफर्स मेरे पास हैं, वो भी ऐसे टफ टाइम पे, सो दैट्स ऑल्सो ट्रूथ। तो आपको कुछ अच्छी न्यूज़ जो है वो मैं बहुत जल्दी बताऊंगी, और ऑफ कोर्स क्योंकि वीडियो में मैं ये नहीं चाहती कि आप कुछ भी चीज़ मिस आउट करो, तो इसलिए मैं वीडियोस जो है वो टाइम टू टाइम लाती हूँ। वेल, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ कर लो, क्योंकि वो हमको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन देगा। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट करे वीडियो स्टार्ट करते हैं। वो ये क्या है, टॉप फाइव मिथ्स कौन से हैं जॉब मार्केट या Job in Germany से रिलेटेड। अगर आप आउटसाइड Germany से या ईयू से, आप नॉन ईयू कंट्री से अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं, जैसे इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, तो कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो शायद हो सकता है आपको Misconception हो या मिथ्स हो आपके मन में जो कि ट्रू नहीं है। आज वही सब चीज़ें जो है वो मैं आज आपसे डिस्कस करूंगी and I hope that at the end of this video आपको सारे मिथ्स जो हैं वो आपके क्लियर हो जाएं। वेल, अभी आपके दिमाग में कोई भी मिथ आ रहा है तो जल्दी से कमेंट करो, मैं आपको फर्स्ट जल्दी से बताती हूँ। तो सबसे पहला मिथ कि आपने जैसे ही जॉब देखी, ओ लिंक्डइन में देखी, उनकी वेबसाइट पे देखी, आपने आप चाहते हो कि तुरंत के तुरंत आप जो है वो उसे अप्लाई करो, और शायद आप बिल्कुल एज सून एज पॉसिबल उसे अप्लाई करोगे तो आपके पास चांसेस ज़्यादा हैं इंटरव्यू कॉल आने के लिए, जो कि एकदम रॉन्ग मिथ है। मैं आपको यहाँ अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी। ज़्यादा एप्लीकेशन भेजना जो है वो आपका मकसद कभी भी नहीं होना चाहिए, मेरा भी कभी नहीं था, और जो लोग सक्सेस होते हैं यहाँ पर जॉब मिलने के लिए उनका नहीं होता। फॉर एग्जांपल पचास जॉब्स आपने अप्लाई करी और आपने ज़्यादा उस पर टाइम इन्वेस्ट नहीं किया। ऑफ कोर्स अगर आप पचास जॉब्स अप्लाई करोगे एक दिन में या एक वीक में तो आप ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करोगे। दैट मीन्स कि आप हो सकता है कुछ ना कुछ वहाँ पर मिस आउट कर दो और आप अच्छे से अपनी एप्लीकेशन मत भेजो।
इस केस में आपने अपनी मेहनत तो लगाई जॉब को अप्लाई करने के लिए, लेकिन आपके पास एक वीक में 50 के 50 जो हैं वो रिजेक्शंस ईमेल आ जाएंगे, बेसिकली जो एआई जनरेटेड या ऑटोमेटिक जनरेटेड आएंगे, क्योंकि आपने इन्वेस्ट नहीं किया, टाइम नहीं लगाया, एफर्ट्स नहीं लगाए उसको फिल करने के लिए। तो अगर आपको स्पेशली ऐसी जॉब्स देखने को मिलती हैं जिसे आपको लगता है कि यार आप तो बिल्कुल इसी के लिए हो, आपका एक्सपीरियंस इसी में है and you are the perfect match for this particular job, तो आप प्लीज़ उस पर टाइम इन्वेस्ट करो। तो आपका मकसद जो है वो नंबर्स पे नहीं होना चाहिए, आपका मकसद होना चाहिए कि आप अगर इंटरेस्टेड हो और अगर आप टाइम किसी चीज़ पे लगा रहे हो तो उस पर एक राइट तरीके का टाइम और एफर्ट्स लगाओ, रेदर देन सिर्फ अंधाधुंध जो है वो अप्लाई करते रहो। ये बात मैं इसलिए भी बता रही हूँ कि पहले मैं ऐसा बहुत करती थी, जब मैं इनिशियली आई थी तो मैं बहुत बहुत ज़्यादा जॉब्स अप्लाई करती थी, सब रिजेक्शंस आते थे, बट अब मैं बहुत कम जॉब्स अप्लाई करती हूँ, थोड़ा देखती हूँ, जॉब डिस्क्रिप्शंस देखती हूँ, स्किल सेट मैच करती हूँ। एक वीडियो में मैंने ऑलरेडी सब बताया है कि क्या टिप्स हो सकती है, जो कि काफ़ी अमेजिंग टिप्स हैं, वो वीडियो की लिंक डाल दूँगी। वो सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है और ऑफकोर्स यार कम एप्लीकेशन में ज़्यादा सक्सेस देखने मिल रही है मुझे, तो प्लीज़ अगर ये मिथ है तो प्लीज़ इसको अवॉइड करो एंड थोड़ा सा टाइम इन्वेस्ट करो जॉब एप्लीकेशन को पढ़ने में, उसको अप्लाई करने के लिए क्या-क्या चाहिए, अगर कुछ चीज़ मिसिंग है तो उसे अरेंज करो, प्रॉपर अच्छी आपकी एप्लीकेशन बनाओ ताकि आपको रिजेक्शन मेल नहीं आए। सेकंड बहुत बड़ा मिथ ये है कि अगर आपकी एज ज़्यादा है तो आपको जॉब बहुत मुश्किल से मिलेगी Germany में। ये मैं इसलिए पॉइंट लिया है क्योंकि काफ़ी बार जो है वो आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि यार मैं थर्टी, थर्टी फाइव ईयर्स हूँ, thirty five plus years, forty five, forty years, इस केस में क्या मुझे जॉब मिल जाएगी और अगर मुझे जॉब मिलेगी तो क्या मैं मूव कर सकता हूँ या कर सकती हूँ Germany में? तो मैं आपको बता दूँ यस, Germany एक ऐसी कंट्री है जो ऑफकोर्स आपको ये तो देखने मिलेगा कि यंग टैलेंट को वेलकम कर रही है, वो इसलिए कि लंबे टाइम तक यंग लोग जो हैं वो काम करें। बट अगर आप 40 प्लस हो तो ये आपके लिए इसलिए एडवांटेज होगा क्योंकि आपके पास एक अच्छा एक्सपीरियंस होगा और Germany एक्सपीरियंस को बहुत ज़्यादा वेटेज देता है। ये बात तो हम सबको माननी पड़ेगी कि एक्सपीरियंस के बेसिस पे Germany में जॉब मिलना थोड़ा ईजी होता है। तो अगर आप 40 प्लस हो तो ऑफकोर्स आपके स्किल सेट्स जो हैं वो काफ़ी अच्छे होंगे, आपने काम किया होगा, आपको अच्छा खासा एक्सपीरियंस होगा और वो Germany बहुत वैल्यू करता है। तो वो लोग जो मुझे कमेंट करते रहते हैं कि यार 40 प्लस ईयर्स के हैं हम या 35 प्लस ईयर्स के हैं, क्या हमारा मूव करना सही है, तो मैं आपको बोलूँगी कि 40 प्लस ईयर्स के बाद ही यहाँ पर लोगों को अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। अभी भी Germany में बहुत सारे लोग इंडिया से मूव करने लगे हैं, कनाडा से मूव करने लगे हैं, जो कि ऑफकोर्स 40 प्लस ईयर्स के हैं, क्योंकि उन्हें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल रही है based on their experiences. Experience का वेटेज यहाँ पर काफ़ी अच्छा होता है। तो in case you are 40 plus, 35 plus, so that's not a problem because that's a myth जो आपके दिमाग में होगा। और अभी तक अगर आपने जॉब सर्च करना स्टार्ट नहीं किया है बेसिस दिस पर्टिकुलर मिथ, तो प्लीज़ इसको अवॉइड करो और अभी के अभी जॉब सर्च करना स्टार्ट कर दो। एंड एक और चीज़ मैं बता दूँ, 40 प्लस जो है वो स्टिल यहाँ पर यंग ही माना जाता है, मतलब अ काइंड ऑफ एक्सपीरियंस्ड वाली स्लैब में आ जाता है, तो इट्स नॉट ओल्ड। आप ये मत समझ लो कि आप जो है वो ओल्ड हो। एक और मिथ ये होता है कि जैसे आपने जॉब अप्लाई करी और आपके पास तुरंत ऑटोमेटिक रिप्लाई आ जाता है या अगले दिन रिप्लाई आ जाता है। आप ये सोचते हो कि रिक्रूटर जो है उसे सारी एप्लीकेशन के बारे में सब कुछ पता है, विच इज़ अ मिथ, क्योंकि मोस्ट ऑफ द कंपनीज यहाँ पर जो है वो अब ऑटोमेटिक रिप्लाईज करने लगी हैं। ऑटोमेटिक रिप्लाईज करने लगी हैं मतलब वो स्किल सेट मैच करता होगा जो भी कंप्यूटराइज या एआई सिस्टम होगा, और उसके बेसिस पर आपको हाँ या ना होता है। अब कुछ क्राइटेरिया होते होंगे उनके, उस क्राइटेरिया के हिसाब से अगर आप फिट नहीं बैठते तो डायरेक्टली ऑटोमेटिक रिप्लाई आ जाता है आपको। दैट मीन्स कि रिक्रूटर आपकी एप्लीकेशन को देखते ही नहीं है, उन्हें पता ही नहीं है कि आपने एप्लीकेशन भेजी है। तो रिक्रूटर डोंट नो कि आप एप्लीकेशन भेज रहे हो। समहाउ उनको नोटिस होना चाहिए कि यार you are applying for that and you are really motivated for that company और फॉर दैट प्रोफाइल। तो आप ये मत समझो कि यार रिक्रूटर ने हमें मेल कर दिया you are not suitable for this role, because अभी आधे से ज़्यादा ईमेल्स या आधी से ज़्यादा कंपनीज जो हैं वो ऑटोमेटिक रिप्लाईज करती हैं बेस्ड ऑन आपके स्किल सेट कैसे हैं। और इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि जब भी आप जॉब डिस्क्रिप्शंस देखते हो तो प्लीज़ उसको रिज्यूमे और कवर लेटर के साथ मैच करो, ताकि एटलीस्ट आपका जो ऑटोमेटिक जो रिजेक्शन होता है वो ना हो, एटलीस्ट आपका रिज्यूमे जो है वो सिलेक्ट हो पाए, ताकि आप जो है वो इंटरव्यू दे पाओ। प्लस आप गूगल पे या फिर उनकी कंपनी में ग्लास डोर में भी देख सकते हो कि what is the criteria to get like resume select होने का उस पर्टिकुलर कंपनी में क्या क्राइटेरिया है। तो प्लस ये माइंड में रखना और ये मत सोचना कि रिक्रूटर को सब पता है। कुछ केसेस में अगर आप बहुत बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हो तो लिंक्डइन में जो है वो रिक्रूटर को सर्च करो, उनको अपना एक अच्छा सा मैसेज भेजो, ईमेल भेजो कि you are interested in this particular position, आपने अप्लाई भी किया है एंड वॉट एवर। या फिर अगर कोई ऑलरेडी एम्प्लॉयज़ है जिसे जानते हो या किसी से कांटेक्ट कर सकते हो तो वो भी कर सकते हो। बहुत बार ऐसा हुआ है मेरे फ्रेंड्स के साथ जिन्होंने एक्चुअली रिजेक्शन मेल आ गया, फिर उन्होंने कांटेक्ट किया हायरिंग मैनेजर से या किसी से and then they got a job या they they got that offer position. तो ये भी एग्जाम्पल्स हैं। तो if that's the myth for you तो प्लीज़ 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 उसको भी एक और चीज़ जो कि मैंने आपको पहले बोला था कि इंग्लिश स्पीकिंग Jobs जो हैं, नेक्स्ट जो मिथ है वो मैंने बोला था कि लिंक्डइन में सारी इंग्लिश स्पीकिंग Jobs होती हैं, तो मोस्ट ऑफ द मेरे केसेस में होती हैं, बट दैट डजेंट मीन कि सारी की सारी लिंक्डइन में होती हैं। कुछ जो होती है उनकी खुद की वेबसाइट्स पे होती है, तो लिंक्डइन में सारी Jobs नहीं होती, वेबसाइट्स पे भी होती है। तो अगर आप किसी कंपनी के लिए इंटरेस्टेड हो तो वेबसाइट्स पे देखना। For example if I check out today मेरी फील्ड में एडिडास, नाइकी, तो उसमें हज़ारों तो नहीं लेकिन सौ से भी ज़्यादा Jobs होंगी वहाँ पर। लेकिन अगर मैं लिंक्डइन में देखूँगी तो कम पोस्ट होती है। तो लिंक्डइन में सारी Jobs नहीं होती। किसी कंपनी के बारे में आपको ऑलरेडी पता है कि वो यहाँ पर रिक्रूट कर रही है, इंटरेस्टेड हो तो उनकी वेबसाइट्स पे देखो, क्योंकि वेबसाइट्स पे ज़्यादा Jobs होती है। तो जस्ट लिंक्डइन के भरोसे मत बैठो, क्योंकि लिंक्डइन में हो सकता है कि कम Jobs पोस्ट हो। मोस्टली लिंक्डइन में वो Jobs पोस्ट होती हैं जिनको मे बी उनको बाहर से लेना होता है या भयंकर तरीके से वो मतलब उनको कोई मिल ही नहीं रहा। मोस्ट ऑफ दैट Jobs जो है वो लोग पोस्ट करते हैं, और कुछ कंपनीज तो सारी करती हैं but most of the companies नहीं करती हैं। तो लिंक्डइन को सिर्फ अपना सोर्स मत बनाओ। इसके अलावा जो है वो आप उनकी वेबसाइट देख सकते हो। वेबसाइट पे तो सारी ही Jobs लिस्टिंग होती है। जिंक अगर जर्मन में Job ढूंढ रहे हो तो जिंक होती है, स्टेपस्टोन वगैरह वो सब तो अवॉइड कर सकते हो। वेबसाइट देख सकते हो और लिंक्डइन, दो चीज़ों को जो है वो आप अपना सोर्स बना सकते हो। लास्ट वन जो कि बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है एंड आई थिंक पर्सनली ये मुझे बहुत काम करा मिथ, ये ये है कि कवर लेटर जो है वो सिर्फ आप अपने बारे में या अपनी चीज़ों के बारे में, अपनी अकम्प्लिशमेंट के बारे में मत लिखो। समहाउ कंपनी कवर लेटर में ये देखना चाहती है कि आप जिधर पर अप्लाई कर रहे हो, जिस पोजीशन के लिए अप्लाई कर रहे हो, जिस कंपनी के लिए अप्लाई कर रहे हो, उसके बारे में आप कितना क्या सोचते हो और कितने मोटिवेटेड हो। तो आपको उस कंपनी के बारे में कुछ अच्छे वर्ड्स लिखने हैं रेदर देन जस्ट आपको। थिंक अबाउट दैट कि कंपनी को नहीं पता और आप Job अप्लाई कर रहे हो एंड आपने कुछ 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 चीज़ें लिखी सिर्फ अपने बारे में, अरे मैंने ये किया है, मैंने वो किया है, मैंने वो किया है, बट आपने ये नहीं लिखा है कि आप उस कंपनी में क्यों इंटरेस्टेड हो या आप कैसे डायरेक्टली इस प्रोफाइल के लिए परफेक्ट फिट बैठते हो या आपको उस कंपनी के बारे में क्या अमेजिंग चीज़ें पता है। तो cover letter is just not about you and your experiences. Cover letter is about the motivation to that company या आप उस कंपनी के बारे में क्या जानते हो। यहाँ पर Germany में लोगों को सुनना अच्छा लगता है अगर आप ये बताओ कि हम कंपनी के बारे में जानते हैं या हम इंटरेस्टेड हैं या ये हमारी ड्रीम कंपनी है या okay I heard about this news about this company really. तो ये सब चीज़ें जो हैं ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है जब आप इंटरव्यू कॉल्स यहाँ पर देते हो। तो तो गाइज़ ये रहा टॉप फाइव मिथ्स तो मे बी आपके दिमाग में होगा and I want to लाइक like, मैं चाहती हूँ कि ये मिथ्स आपके दिमाग में ना हो, क्योंकि कुछ केसेस में हो सकता है कि ये मिथ्स जो हैं वो आपको रोक रहे हों जॉब एप्लीकेशन के लिए। एक चीज़ मैं आपको और बता देती हूँ, कुछ लोग हैं, कुछ इन्फ्लुएंसर्स हैं, कुछ लोग हैं जो हमेशा नेगेटिव पोस्ट करते हैं रिलेटेड टू कि यार जॉब मार्केट बहुत ख़राब है, जॉब मार्केट बहुत ख़राब है, स्टिल हम लोग जो हैं वो जॉब्स को क्लेम करते हैं। तो मैं यहाँ पर एक क्लैरिफिकेशन दे देती हूँ, जॉब्स यहाँ पर हैं, मैं इसको क्लेम करती हूँ हाँ, और मैं इसलिए भी क्लेम करती हूँ या मैं आपको इसलिए भी मोटिवेट करती हूँ ताकि you land up a job here. बहुत सारे बार लोग मुझे मिलते हैं और वो जब ये बताते हैं कि यार आपकी वजह से मुझे जॉब मिली, तो मुझे बहुत प्राउड फील होता है। एंड दैट्स द रीज़न जब भी मैं जॉब देखती हूँ या जॉब मार्केट अच्छा होता है, मैं हमेशा पॉजिटिव चीज़ आपको दिखाने की कोशिश करती हूँ फॉर द मोटिवेशन पार्ट। आपको मोटिवेशन मिले, आप जॉब अप्लाई करो and you land up a job in Germany या जॉब इन यूरोप आपको करना है। फॉर एग्जाम्पल मैं स्टार्टिंग में ही ये बोल देती Germany में जॉब नहीं है, तो आप मान लो आप ये वीडियो भी नहीं देखते, आप जॉब भी अप्लाई नहीं करते, आपको जो टॉप फाइव मिथ्स मैंने आपको बताया Germany के बारे में, Jobs in Germany के बारे में, वो पता भी नहीं चलते, उसके अकॉर्डिंग आप जो है वो जॉब अप्लाई भी नहीं करते, राइट ना। तो इसलिए मैं एक पॉजिटिव साइड दिखाना चाहती हूँ आपको, ताकि अगर आप रियली इंटरेस्टेड हो आपको सारी चीज़ें यहाँ के बारे में पता चले और पॉजिटिविटी से ही आप यहाँ पर लैंड कर पाओगे एंड राइट इंफॉर्मेशन के साथ। तो वो मैं ट्राई करूँगी टाइम टू टाइम देने के लिए और वो करती भी हूँ। वेल, अगर आप जॉब ढूंढ रहे हैं, इनमें से कोई भी मिथ आपकी थी या है तो कमेंट करना। स्टिल कोई से मिथ्स हैं जो आपके दिमाग में कुछ भी आ रहा है ए टू जेड, प्लीज़ वो कमेंट कर दो। छोटी से छोटी क्वेश्चंस जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं दूसरों के लिए, तो ज़रूर कमेंट कर दिया करो, क्योंकि उससे मुझे पता चलता है कि यार आपके क्वेश्चंस क्या हैं। Well this is it for today, hope you enjoyed watching this video. आपको बहुत सारे इंसाइट्स मिले हों जॉब मार्केट या जॉब एप्लीकेशन से रिलेटेड Germany में, और बहुत ही जल्दी नए वीडियो के साथ मैं आऊँगी। Till then bye bye, take care and subscribe कर लेना।